Hello student, this is Abhishek Pandey, your agriculture mentor, और आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Agripoo. तो आज के हम लोग इस वीडियो में इंट्रोडक्टरी एग्रोफॉरेस्ट्री का यूनिट टू पार्ट वन कवर करने वाले हैं, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे objective and importance of silviculture, ठीक है। और एक सेकंड पार्ट इसमें जब हम लोग बनाएंगे तो उसमें हम लोग पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ फॉरेस्ट, ठीक है। तो आज के बस इस वीडियो में हम लोग objective and importance of silviculture पढ़ेंगे। ये पीपीटी मैंने बना चुका, बना लिया है, इसलिए दोनों एक में बनाया है, लेकिन अभी हम लोग बस objective and importance of silviculture पढ़ेंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ क्या है, सिल्विक एंड सेल्विकल्चर। इसके पहले के जब वीडियो में हम लोग बात कर रहे थे, जब मैं फॉरेस्ट के रिलेटेड टर्म्स के बारे में बात आ रहे थे, तो उसमें हम सिल्विक्स के बारे में बताए थे। सिल्विक्स क्या होता है और silviculture क्या होता है। तो सिल्विक्स क्या होता है, study of life history and general characteristics, growth, behaviour and ecology of forest trees and crops with reference to the environmental factor. तो ठीक है, जो भी मतलब आप लाइफ हिस्ट्री और जनरल कैरेक्टरिस्टिक की बात करते हैं, जो भी आप फॉरेस्ट ट्रीज लगाते हो उसका इन्वायरमेंट से क्या रिलेशन है और उसका क्या, आ, कैसा ग्रोथ पैटर्न है, बिहेवियर है और वो कैसे सर्वाइव कर रहा है उस पर्टिकुलर इन्वायरमेंट कंडीशन में, उसको हम क्या कहते हैं, सिल्विक्स के अंदर काउंट करते हैं। बात समझ में आया? ठीक है, तो वहाँ लिखा है general characteristic, growth, behaviour, ecology of forest trees and crop with reference to the environmental factor, उसी को हम सिल्विक्स कहते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ क्या लिखा है, now moving to the next slide. देखिए silviculture, लास्ट स्लाइड में मैंने आपको ध्यान दिए होंगे तो स्लाइड थी। ठीक है, silviculture क्या है, तो silviculture is the branch of forestry which deals with the establishment, development, care and reproduction and stands of timber. ठीक है, तो silviculture क्या है, एक फॉरेस्ट्री का ब्रांच है जिसमें हम लोग इस्टेब्लिशमेंट करते हैं, कैसे हमको कौन से पेड़ लगाने हैं, कौन से टिम्बर वाले पौधे लगाने हैं। ठीक है, पौधे ना बोल के हम लोग वहाँ ट्रीज बोलेंगे। उसका डेवलपमेंट कैसे करना है, उसकी केयर और मेंटेनेंस जो भी है, उसमें इंसेक्ट और पेस्ट और बाकी सब ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग, ये सारी जो चीज़ें होती हैं वो हम लोग देखेंगे। और reproduction and stands for timber, जिससे कि मुझे ह्यूज अमाउंट में क्या हो पाए, टिम्बर मिल पाए। टिम्बर मतलब जिससे कि हम फर्नीचर बनाते हैं, बेड और बाकी सारी चीज़ें। ठीक है, तो अगर हम सिंपल वर्ड्स में बोले silviculture है क्या, the art and science of cultivating forest crops. तो जो भी फॉरेस्ट क्रॉप्स को उगाने का जो तरीका है और जो कला है, ठीक है, उसी को हम silviculture बोलते हैं। तो सिल्विक्स क्या है, silvics is the study of life history, मतलब वो पूरे पौधे की जो लाइफ हिस्ट्री है उसकी जो हिस्ट्री करते हैं, general characteristic of forest trees and crop with particular reference to the environmental factor, ठीक है, as the Basis of practice of silviculture. तो देखिए सिल्विक्स क्या है, silviculture समझ आ गया। Silviculture क्या है, ब्रांच ऑफ फॉरेस्ट्री है जिसमें हम establishment, development, care and reproduction ये सब चीज़ें पढ़ते हैं, ठीक है। और देखते हैं सिल्विक्स क्या है। सिल्विक्स क्या है, जो एक हम पौधा लगाएँ या हम मैंने एक ट्रीज लगाया, उसका इन्वायरमेंट कंडीशन पे वो कैसे इसकी ग्रोथ पैटर्न है, कैसा उसका बिहेव है, बिहेवियर है, इकोलॉजी के साथ कैसे वो अडाप्ट कर पा रहा है, ये सारी चीज़ें जो हम पढ़ते हैं वो सिल्विक्स के अंदर आती है। ये बात समझ में आ गया। चलिए आगे चलते हैं। Now moving to the next slide. Objective क्या है silviculture का? तो ऑब्जेक्टिव क्या है, raising species of more economic and commercial value, ठीक है। तो जो भी हम ऐसी स्पीसीज लगाएँगे जिससे कि हमको ज़्यादा से ज़्यादा इकोनॉमिक रिटर्न मिल पाए, ज़्यादा से ज़्यादा पैसे मिल पाए। अगर हम फॉरेस्ट्री की बात करते हैं तो फॉरेस्ट में कैसे हम पौधे लगाते हैं, जैसे हम शीशम के पेड़ लगा देते हैं, ठीक है। तो ऐसे पेड़ लगाते हैं जिनकी जो आ, उसकी टिम्बर की जो वैल्यू है, उसकी लकड़ी की जो वैल्यू है बहुत ज़्यादा हो और कमर्शियल पर्पज़ से भी हम इसको यूज़ कर पाएँ। जैसे कि जो भी हम फर्नीचर और बाकी सारी चीज़ें, चेयर और टेबल, डेस्क, ये सब चीज़ें देखते हैं किससे बनी होती है, लकड़ी से बनी होती है। तो कहीं ना कहीं उसका एक कमर्शियल वैल्यू भी है जो हाई मास प्रोडक्शन पे हम करते हैं। Production of high quality timber, अभी हम बताएँ कि हाई क्वालिटी टिम्बर हमको मिले जो कि अच्छा हो, जिससे कि हम उससे एक फाइन फर्नीचर बना पाएँ। Production of more volume of per unit area, एक यूरिया एक एरिया में हम ऐसे पौधे उगाएँगे जो ज़्यादा से ज़्यादा टिम्बर प्रोड्यूस कर पाए। ऐसा पौधा नहीं कि बहुत हरियाली है उसमें उतनी ज़्यादा लकड़ी और मांस नहीं मिल पा रहा है, ठीक है, ब्रांचेस उतने डेवलप नहीं हो पा रहे, तो हम वैसे पौधे लगाएँगे जिसकी पर यूनिट एरिया की जो वैल्यू हो वो ज़्यादा हो, ठीक है। Reduction of rotation period, the period which is a forest crop takes between its formation and the final felling is known as rotational और प्रोडक्शन पीरियड। तो देखिए क्या है reduction of rotational period. Rotational period का मतलब क्या होता है, जब आप एक ट्रीज लगा दिए तो उसको मतलब डेवलप होने में जो भी 10 साल 15 साल और 5 साल लग रहे हैं, तो वो उसकी फिर कटाई के समय तक, आज मैंने एक शॉर्ट्स भी डाला है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम शॉर्ट्स डाल रहे हैं तो उस पर आप देखते हैं कैसे इंटरकल्चरल ऑपरेशन होते हैं, तो वो सारी चीज़ें भी आप देखा करिए, जिससे कि आप जब आप थ्योरेटिकल नॉलेज तो ले रहे हो, लेकिन जब आप व्यू करोगे, जब उस शॉर्ट्स को भी देखोगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। तो रोटेशनल पीरियड का मतलब क्या है, एक जब आप ट्रीज़ को लगाए तो वो जब स्टार्टिंग से लेके वेल मैच्योर तक जब उसकी आप कटाई कर रहे हो, जब उसकी हार्वेस्टिंग कर रहे हो, तब तक का जो पीरियड है, फिर आप वहाँ दूसरा जो पौधा बोओगे, दूसरा पेड़ लगाओगे, वो तब तक का जो ड्यूरेशन है उसी को हम रोटेशनल पीरियड कहते हैं। ठीक है, तो वही लिखा है the period which is forest crop takes between इस फॉर्मेशन से लेके फाइनल फेलिंग तक, जब उसको काटा जाता है तो उसी को हम रोटेशनल पीरियड कहते हैं। तो हम जब silviculture लगाते हैं तो उसका रिडक्शन भी होता है, क्योंकि हम ऐसे पौधे लगाएंगे जो लॉन्ग लास्टिंग हो, ज़्यादा से ज़्यादा मुझे टिम्बर दे पाए, तो जाहिर सी बात है कि रोटेशन पीरियड में कमी आएगी, तो उसका भी महत्व मतलब ऑब्जेक्टिव है हम लोग में। ठीक है, तो ये सारे ऑब्जेक्टिव समझ में आ गया। मोर इकोनॉमिक हो, कमर्शियल यूज वैल्यू उसकी हो, हाई क्वालिटी टिम्बर हो, पर यूनिट एरिया में ज़्यादा वो मुझे रिटर्न दे, ठीक है, और रोटेशन जो पीरियड हो वो कम हो। ठीक, ऑब्जेक्टिव और भी देख लेते हैं, जैसे कि एफॉरेस्टेशन ऑफ ब्लैंक है, ब्लैंक एरियाज, यहाँ आप इस इमेज में देख पाएंगे कि हम जो भी खाली जगह है उसमें हम क्या कर रहे हैं। अभी हम बताएं कि नगर वन की एरिया बढ़ रही है, अब अभी हम फॉरेस्ट रिपोर्ट का जो हम वीडियो बनाए थे उसमें बताए थे। तो होता क्या है कि जो भी land mass, large land mass खाली है, उसको गवर्नमेंट क्या कर रही है, वहाँ फॉरेस्ट बना रही है। ठीक है, जिससे कि वो आ, उस एरिया की जो आसपास की इन्वायरमेंट कंडीशन भी इम्प्रूव हो और हमारा ओवरऑल जो फॉरेस्ट कवर एरिया है वो इंक्रीज़ हो सके। ठीक है, तो afforestation of blank areas, afforestation आप जानते हैं, growing of trees on a large scale is known as afforestation. जब हम एक ही बड़े स्केल पे एक पर्टिकुलर एरिया पे जब हम पेड़ लगाते हैं, पौधे लगाते हैं, उसी को हम एफॉरेस्टेशन कहते हैं। Creation of man made forest, अभी बताए जो आर्टिफिशियल तौर पे जब हम फॉरेस्ट को बना रहे हैं, जो नेचुरली नहीं है लेकिन हम उसको आर्टिफिशियल तौर पे लगा रहे हैं, तो उसी को हम फॉरेस्ट बोलेंगे। इंट्रोडक्शन ऑफ एग्जॉस्टिक, तो एग्जॉटिक्स मतलब कुछ ऐसे हमारे पास क्या होते हैं कि जानवर होते हैं जो कि एग्जॉटिक नेचर के हैं, तो वो यहाँ इस हमारे जो हमारी कंट्री है इंडिया, वहाँ सरवाइव कर सके, उसके लिए भी हम क्या करते हैं, एक प्रकार का एक जो हम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाते हैं उसमें हम इस टाइप के पौधे लगाते हैं, जिससे के कारण कि वो आसानी से उस पर्टिकुलर कंडीशन में एडाप्ट कर सके। ठीक है, एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल, जाहिर सी बात है जब आप फॉरेस्ट करते हो तो उसकी, जब आप कमर्शियलाइजेशन करते हो तो आपको लेबर की रिक्वायरमेंट होगी, और लेबर की रिक्वायरमेंट होगी तो लेबर में काम करने गांव के मजदूर आएंगे, और गांव के मजदूर आएंगे तो जाहिर सी बात है कि एम्प्लॉयमेंट का जो रेट है वो बढ़ेगा, ठीक है। Increase in the production of fuel and fodder, तो फ्यूल एंड फॉडर का जो प्रोडक्शन है उसमें भी इंक्रीज देखने को मिलती है कि जब आप फॉरेस्ट कवर बढ़ा रहे हो तो जाहिर सी बात है कि आपके फ्यूल और टिम्बर की जो प्रोडक्शन है वो भी बढ़ेगी, और जब वो बढ़ेगी तो जाहिर सी बात है ओवरऑल तो ग्रोथ होगा ही। एंड फॉरेस्ट इंडस्ट्रीज़ का भी क्या हो पाएगा, ग्रोथ हो पाएगा। फॉरेस्ट इंडस्ट्रीज़ का मतलब जो भी हमको फॉरेस्ट से बाई प्रोडक्ट मिलते हैं या मेन प्रोडक्ट मिलते हैं। मेन प्रोडक्ट मतलब जैसे टिम्बर हो गया, टिम्बर से हम फर्नीचर बना रहे हैं, वुड पल्प हो गया, वुड पल्प से हम क्या बना रहे हैं, रेयॉन बना रहे हैं, और, और जो मेन मेड फैब्रिक्स बना रहे हैं, ठीक है, कुछ मेडिसिन हम बना रहे हैं, ठीक है, और हम गम बना रहे हैं, रेजिन बना रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें कैसे बन रहा है, फॉरेस्ट प्रोडक्ट के थ्रू ही तो बन रहा है। पेपर बन रहा है, कैसे बन रहा है, फॉरेस्ट प्रोडक्ट के थ्रू मिल रहा है। तो फॉरेस्ट इंडस्ट्रीज़ भी हैं। तो यहाँ देखिए एफॉरेस्टेशन की स्लाइड लगी हुई है, ठीक है। तो एफॉरेस्टेशन क्या होता है कि growing of trees on a particular area on a large scale is known as afforestation. जब हम पर्टिकुलर एरिया में बहुत ज़्यादा अमाउंट में जब हम पेड़ का रोपण करते हैं, उनको उगाते हैं, तो इस उसी को हम एफॉरेस्टेशन कहते हैं, ठीक है। तो ये देखिए एक इमेज है। आ, सबसे अच्छा मेरे हिसाब से जो तोहफ़ा होता है किसी को देने के लिए बर्थडे पे आप एक पौधा उनको गिफ्ट करिए, इससे उनकी यादें भी बनी रहेगी। देखिए यहाँ फॉरेस्ट इंडस्ट्रीज़ का हम बात कर रहे थे, देखिए टिम्बर है यहाँ पूरा वुड, अब इससे फर्नीचर बनेंगे, ठीक है। नीचे देखिए फर्नीचर बना हुआ है, ये अलमीरा है और ये डोर बन रहे हैं। तो ये सब फॉरेस्ट इंडस्ट्रीज़ में होते हैं जो कि फॉरेस्ट से वो लकड़ी का इस्तेमाल करके एकदम फाइन प्रोडक्ट के वो फर्नीचर देते हैं, ठीक है। आकिया जो है, आकिया एक वो है वेबसाइट है जो कि बहुत बेस्ट और आप कह सकते हो कि उसके जो फर्नीचर्स होते हैं एक रियलेबल प्राइस पे बहुत अच्छे प्रोडक्ट मिलते हैं, ठीक है, आकिया। अब हम लोग बात करेंगे Importance of Silviculture, ठीक है। silviculture का क्या महत्व है। अभी हम लोग ऑब्जेक्टिव पढ़ रहे थे कि उसका उद्देश्य क्या था कि फॉरेस्ट कवर बढ़े, स्पीसीज आए, इंट्रोडक्शन ऑफ एग्जॉस्टिक को एक पर्टिकुलर इन्वायरमेंट मिल पाए, फॉडर एंड फ्यूल का जो है वो इंक्रीज़ हो, उसका जो यील्ड है वो इंक्रीज़ हो, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल इंक्रीज़ हो। तो ये सारी चीज़ें उसकी ऑब्जेक्टिव थी। अब महत्व क्या है, उसका Importance क्या है, वो सब चीज़ें देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या लिखा है देखिए, पढ़िए।
Produces abundant raw material for the industry like timber and paper industry. जाहिर सी बात है, जब आप silviculture करते हो, जब आप लार्ज अमाउंट में, हम्म, पेड़ लगाते हो, तो उससे आप क्या करते हो, टिम्बर और पेपर इंडस्ट्री के लिए आप रॉ मटेरियल दे पाते हो। अगर फॉरेस्ट ही ना रहे, अगर पेड़ ही ना रहे, तो हम, हम्म, पेपर कैसे बनाएंगे, हम टिम्बर कैसे लाएंगे। तो इसलिए फॉरेस्ट का होना बहुत ज़रूरी है, silviculture का होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, इंक्रीज फॉरेस्ट कवर, अभी हम बताइए कब से हम बोल रहे हैं फॉरेस्ट कवर, फॉरेस्ट कवर, तो increase forest cover which is necessary for the conservation of wild life. अगर फॉरेस्ट नहीं रहेगा तो वाइल्ड लाइफ का कंजर्वेशन कैसे होगा, वाइल्ड लाइफ कहाँ रहेंगे। आजकल आप आए दिन देखते होंगे कि, अ, तेंदुआ रोड पे मिला या, अ, स-, अ, शेर, अ, रोड पे मिल गया, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें कैसे रोड पे आ जा रही हैं, गाँव में घुस जा रहे हैं तो हल्का मचा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें कैसे हो जा रही है कि जब आप फॉरेस्ट में फॉरेस्ट ही नहीं है, नाम का बस फॉरेस्ट है, वहाँ पेड़ वैसा फेवरेबल कंडीशन मिल ही नहीं रहा है, ठीक है, जो, अ, जानवर्स को चाह रहा था आज से पचास साल पहले जो था, तो इस वजह से वो चीज़ रोड पे आप देखने को मिल रही है। तो अगर हम फॉरेस्ट कवर बढ़ाते हैं तो जाहिर सी बात है वाइल्ड लाइफ का जो कंजर्वेशन है, जो वाइल्ड, अ, में जैसे लायन, टाइगर और जिराफ, ये सारी चीज़ें जो हैं, तेंदुआ है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो उनको एक फेवरेबल कंडीशन मिल पाता है, इन्वायरमेंट मिल पाता है, जिस पे वो अपना ग्रोथ एंड फर्दर जो भी उनके फिजियोलॉजिकल फंक्शन होते हैं या लाइफ साइकिल प्रोसेस होती है वो आसानी से उसको कर पाते हैं। ठीक है, maintains a perfect water cycle in nature. जाहिर सी बात है फॉरेस्ट है तो ट्रांसपीरेशन होगा, ट्रांसपीरेशन होगा तो फिर वहाँ इवेपोरेशन भी होगा, इवेपो ट्रांसपीरेशन भी होगा, क्लाउड फॉर्मेशन भी होगा, और एक पूरी तरीके से लाइफ साइकिल को कवर करता है और इन्वायरमेंट के इकोलॉजी को मेंटेन किया रहता है। ठीक है, आगे चलेंगे। Prevent soil erosion as the forest cover keeps the top soil intact. बात सही है, सॉइल इरोजन को भी बोला, आ, क्या करता है वो कंट्रोल करता है कि जो फॉरेस्ट है, जो पेड़ आप लगाओगे तो पेड़ के जो रूट होती है वो डीप ग्राउंड तक पहुंची रहती है, तो वो क्या करते हैं सॉइल पार्टिकल्स को होल्ड करके रखे रहते हैं। तो होल्ड करके जब सॉइल पार्टिकल्स को रखे रहते हैं तो जब पानी आती है, जब बहाव होता है, बाढ़ आता है, तो वो सॉइल जो रूट्स है जो सॉइल को पकड़े रहेंगे तो वो बह के नहीं जाता है। तो सॉइल इरोजन कहीं ना कहीं वाटर इरोजन के द्वारा जो होने वाली थी वो रुक जाती है। तो ये भी एक बहुत अहम रोल अदा करता है फॉरेस्ट का होना, जिससे कि सॉइल इरोजन कम होता है और टॉप सॉइल इंटैक्ट भी होता है और टॉप सॉइल में जो ऑर्गेनिक मैटर है वो भी ग्रो होता है। ठीक है, जो ह्यूमस फॉर्मेशन है, ठीक है, वो भी बढ़ता है क्योंकि जो एवरग्रीन फॉरेस्ट अगर बात करें तो वहाँ की जो पत्तियाँ गिरती हैं तो फिर वो सॉइल के ऊपरी सतह पर रह जाती हैं। कुछ समय बाद जब डिकम्पोज होना स्टार्ट होती है तो वहाँ की आप देखेंगे कि जो सॉइल होती है बहुत काली नेचर होगी, ब्लैक इन कलर होगी। वो जो ब्लैक सब्सटेंस आपको देखने को मिलता है वो ह्यूमस होता है, जो कि रिच इन ऑर्गेनिक मैटर होता है। और वो ऑर्गेनिक मैटर क्या करता है, वहाँ जाके डिकम्पोज होता है और सॉइल की फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज़ को भी इम्प्रूव करता है, जैसे कि water holding capacity, buffering capacity, ठीक है, cation exchange capacity, anion exchange capacity, ये सारी चीज़ों को वो क्या करता है, इम्प्रूव करता है। Prevent flood since the forest cover is washed, तो फॉरेस्ट कवर फ्लड से भी बताता है, अभी मैंने बता दिया। क्रिएट्स एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट तो देगा ही, जाहिर सी बात है। रॉ मटेरियल जो भी फॉरेस्ट इंडस्ट्रीज़ हैं उसमें जो लेबर की रिक्वायरमेंट होगी उस लेबर की रिक्वायरमेंट को कौन फुलफिल करेगा, गांव के लेबर। तो वो जाहिर सी बात है एम्प्लॉयमेंट डेवलपमेंट होता है। तो ये देखिए ये सारी चीज़ें फॉरेस्ट कवर का इमेज है, यहाँ टिम्बर है, तो ये सारी चीज़ें आपको दिखा रहे हैं कि कैसे देखिए फॉरेस्ट में पूरा बाढ़ आ गया है, तो अगर पेड़ रहता है तो उस बाढ़ के पानी को भी रोकने का काम करता है। सॉइल इरोजन अभी बताएं कि एक Importance of silviculture ये भी है कि सॉइल इरोजन को रोका जाए। आप ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाओगे तो जो विंड इरोजन था और जो वाटर इरोजन के थ्रू सॉइल का डिटोरिएशन हो रहा था, डिग्रेडेशन हो रहा था, उसको भी वो क्या करता है, कम करता है। ठीक है, यहाँ देखिए the wood used in paper mixing eucalyptus, subabul and casuarina. ठीक है, कसुरिना, तो कसुरीना और ये सारी चीज़ें हैं जिससे कि हम वुड मटेरियल का इस्तेमाल करके पेपर बनाते हैं। सबसे ज़्यादा जो पेपर आप लोग फाइन क्लासमेट ये सब चीज़ें आप यूज़ करते हो वो किसके थ्रू मिल पाता है, वो आपको मिल पाता है बैम्बू से मिलता है। तो बैम्बू से फाइन ग्रोथ का मतलब फाइन क्वालिटी का आपको पेपर बनता है। ठीक है, तो आज के हम लोग इस लेक्चर में बस इतना ही पढ़ेंगे। ठीक है, जिससे कि वीडियो शॉर्ट्स रहे। और अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को प्लीज़ लाइक करिए, ठीक है, वीडियोस को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए। मैं रेगुलर बेसिस पे इस टाइप का वीडियो बनाता रहता हूँ जिससे कि आप लोग का, आप लोग को पढ़ाई में हेल्प मिले और आप लोग का जो मिड टर्म आने वाला है उससे पहले मेरा टारगेट है कि मैं कंप्लीट कर सकूँ। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए और अपना ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए बाय बाय स्टूडेंट्स।